हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। 69000भर्ती कोर्ट अपडेट लगातार आप लोगों को मिल रही है और शाम के चार बजे की कोर्ट अपडेट लेकर इस वीडियो के माध्यम से उपस्थित हुआ हूँ। देखिए, मेरा व्यक्तिगत निर्णय ये है कि लगातार जो सुनवाई हो रही है, ठीक है, ब्रीफिंग अपनी अपनी पॉइंट अपनी अपनी जगह है, लेकिन रिटर्न सबमिशन में भी आप कई पॉइंट्स को समाहित करके रिटर्न सबमिशन भी कर सकते हैं। तो कोर्ट का समय क्यों ख़राब किया जाए, ये मेरा व्यक्तिगत ओपिनियन है। बाकी आपके भी ओपिनियन कुछ हो सकते हैं कि नहीं आर्गूमेंट ही ज़रूरी है, नहीं रिटर्न सबमिशन ही ज़रूरी है। तो प्रशांत चंद्रा सर कई इंपॉर्टेंट पॉइंट को रख रहे हैं। हालांकि मैं ये बात बोल चुका हूँ कि एजी महोदय ने हर एक बिंदुओं को टच किया है। इसके बाद कालिया साहब ने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी टच कर लिया है। अब आपके प्रशांत चंद्रा साहब भी उन्हीं सभी पॉइंट्स को टच कर रहे हैं, ठीक है ना। और उन्होंने ये स्पष्ट तरीके से कहा है प्रशांत चंद्रा साहब ने कि ए टी आर एग्ज़ाम का जियो ये स्पष्ट करता है कि जो तय मानक, यानी इस परीक्षा को जो ये पास करेगा, तय मानक पासिंग मार्क्स को पास करेगा, वहीं इस भर्ती परीक्षा का हकदार होगा। स्पष्ट कर दिया, वरना नहीं होगा। और विपक्ष के जो वकील हैं ना, उपेंद्र नाथ मिश्र, वो बीच बीच में इंटरप्शन क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, जिस पर आपके जज महोदय बीच में इंटरप्ट कर देते हैं कि आप बैठ जाइए। बीच में आपको जब लास्ट में मौका देने की बात कही गई तो बात आप रखेंगे। और उसी पर स्पष्ट तरीके से यहाँ पर बात की है। फिर प्रशांत चंद्रा साहब ने स्पष्ट कहा है कि apex कोर्ट ने स्पष्ट ये कहा है आपके जजमेंट में कि आपको भारांक का लाभ तभी मिलेगा, यानी आपको वरीयता तब दी जाएगी, पात्रता पास करने से नहीं, जब भर्ती प्रक्रिया होगी शुरू तब आपको इसका लाभ मिल जाएगा। तो भर्ती प्रक्रिया तो शुरू हुई नहीं है। जब आप इस तय मानक को पास करेंगे, जियो स्पष्ट कहता है A T R E exam का कि जो पास करेगा वहीं इसके लिए उपलब्ध रहेगा, वहीं इसका चयन होगा। तो ये स्पष्ट बात अभी तक इन्होंने रखी है। हालांकि इनको स्पष्ट ये कह देना चाहिए कि जो शॉर्ट में सबमिशन है जो है वो स्पष्ट रूप से पूर्ण करके रिटर्न सबमिशन सबमिट कर देना चाहिए। और फिर विपक्ष को सबसे इंपॉर्टेंट है मौका देना चाहिए कि वो रिटर्न सबमिशन दे। और जैसे जैसे शॉर्ट में, और अंत में मैं तो यही कहूँगा कि ये कह दे कि सर शॉर्ट का मतलब होता है शॉर्ट, तो जिस तरीके से हमने शॉर्ट में सबमिशन पूरा फाइल किया है, फिर इसका रिटर्न सबमिशन दिया है, वैसा ही विपक्ष को भी मौका देना चाहिए, विपक्ष भी ऐसा क्रियाकलाप करे ताकि जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया पूर्ण हो सके।